और एक तूनमेंट की माईक की कमेटे सचीन और चिंटु भाई आगे एक बार भाई भाई आएगी यूटूब पहें देया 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 सचीन भाई और चिंटु भाई जब उपर साएं अपने एंटी करा ले भाई प्लीज बॉड बॉल करेंगे बल्यबाजी और शोवन की बोलर और रहना गाज़िबाद और गोरी सरदार मुकाबले में आचुके हैं गोरी सरदार और रहना एक तरफ हैं और रिजुआन भाई और शोवन एक तरफ हैं दबल तूना मैंट चलता हुआ वीनस किरकिता कहे दूए मोदी नगर पहली बोल करेंगे रेना और बले बाजी करते हुए रिजवान पहली बोल और पहली बोल नो बोल ओबर स्टैपिंग की बोल जारी है बोंडरी की तराब और चार रन पहली बोल पहला चोका और बाबु भाई एमपारिंग करते हुए फिरीड देते हुए अगली बोल करेंगे रेना और डोट बोल एक बोल पांच रन हो चुके हैं और दूसरी बोल करेंगे रेना और बहतरीन गेंद बाजी बी करते हैं रेना और बले बाजी बी कर त्रीन शोट और बोल जा रही है बॉंडरी के बाहर चार रन काफी अच्छा सोट मारा त्रीन बोल और तेरे रन हो चुके हैं वीडियो में चोका दिया गया जो की एमपार का ही सारा था बाई लेकिन ये बैट से बोल लगी चोथी बोल करेंगे रेना काफी अच्छी गेंद शेफी अंतिम बोल वची है तेरा रन हो चुके हैं और बहत्रीन गेंद रहना दुआरा और बोल्ड मुकाबले को जीतने के लिए गोरी सर्दार और रहना को एक ओवर में चोधे रन की जरूत है डबल विकिट टूनामेंट का मुकाबला चलता हुआ बल्ले बाजी करेंगे गोरी सर्दार बोलिंग करते हुए रिजवान चोधे रन चाहिए छे बोलो पर पहली बोल और बहत्रीन शोट गोरी सर्दार दुआरा और बोल छक्का पहली बोल पहला छ सर्दार और दूसरी बोल करेंगे रिजवान बहत्रीन शाबर स्वार्ण बोल या बो नटरी के तरफ देखते हैं क्या होता है रिकोष ए और चाहर रन मतलब 10 रन हो चुके हैं दो बोलो पर चार बोल पर चार रंग की जरूत बल्ले बाजी करते हूं गोरी सरदार और बहतरीन चोट मार दिया एक और बार बोल जारे बोंडरी की तरह गोरी सरदार और रहना इस मुकाबले को जीच चुके हैं गोरी सरदार और रहना काफी अच्छी बल्ले बाजी करते हूं गोरी स बोलिंग करते हुए सागर और भाई भी कापी खेलते होंगे और मुकाबला टूनामेंट का पहला में सुरू होने वाला है सचिन मैंक और सचिन एक तरफ हैं मैंक और कैप दूसरी तरह पहला मुकाबला खेला जाता हुआ टूनामेंट का वीनस किरकिट अकेडमी मुरादनगर सचिन पहली बोल पहली बोल पहला चका सचिन काफी तखड़ी बल्ले बाजी करते हुए पहली बोल पहला चका टूनामेंट का पहला मैंच चलता हुआ दूसरी बोल करेंगे कैप ओवर दाविकेट लीले डीले हातों से बोल जा रही है बोंडरी की तरफ देखते हैं क्या होता है और एक और चोका मतलब दो बोलों पर दसरन आ चुके हैं अब तक तीसरी बोल करेंगे कैप ओवर दाविकेट सचिन बल्ले बाजी करते हुए और ए काम करवाते हुए और हम पार के पार्स कुछ बात करते हुए कि इस तरह से देना है चाचा पूरम मुराद अनगर और तीसरी बॉल करेंगे कैप और बॉल जारी यह बॉंटरी के बार, बंबांच, चार रण, तीन बॉल, पंदरे रण और मैच की चोथी बोल करेंगे कैप और ये डोट बोल पांच भी बोल करेंगे कैप बल्ले बाजी करते हैं सचिन और बोल जा रहे हैं फिल्डर वहाँ पर मौजूद है बोल को रोक लेगा और डोट बोल पांच बोल पंदर रहना हो चुके हैं हैं मैंक नावीपूर लेटी बल्लेबाज है न झाल अन्तिम बोल पहले मैच की और जारी यह बोल बोंड्रि की करेंगे मैंक और बोलिंग करेंगे सचिन एक ओबर में बीशन की जओद पहली बोल फिल्डर वहां पर मौजूद है और बोल को पकड़ लेगा डोट बोल और दूसरी बोल पांच अबर बीशन की जओद और ये डोट बोल सचिन काफी अच्छी बल्ले बाजी करते हुए और क अतार तीन बोल टोर तीन बोल पर बीशन की जओद जो कि नामुम्किन स्कोर है अब और चोथी बोल करेंगे सचिन और बोल जा रहे हैं बोंडरी की तरफ मिड़ बिकित की तरफ और चार रन वन बांच चार रन चार बोल चार रन पांच भी बोल और एक और चोका लगता है लेकिन फिल्डर वहां पर मौझूद है, बोल को पकलेंगे, टोट बोल, एक बोल पर सोलरं की जयुद, देखते हैं, क्या हुता है, एक बोल पर सोलर, उठा दिया है, उसके नीचे है, सचिन, और कैच परेंगे या नहीं, और सचिन और मैंग, पहले मुकाबले को जीच चुक करेंगे, ठोजीतने के बाद, पहले बोलिंग करेंगे, बल्ले बाजी करेंगे, विकास सर्मा, बोलिंग करेंगे, लाला सर्दना, डबल विकेट टूनामेंट, लाला सर्दना बोलिंग करेंगे, और विकास सर्मा करेंगे, बल्ले बाजी, पहली बोल करते हैं, लाला सर्द pleward दूसरी बॉल और बॉल्ड तूसरी बॉल परिबॉण्ड हो enable Women whenever you recall और बीक्टन भाई करेंगे बल्ली बाची मुस्मान टीसरी बॉल करते को लाला शर्दन Rig ये डोट बोल और चोथी बोल और ये भी डोट बोल पाँची भी बोल और काफी लंबा छक्का बिट्टू भाई दुवारा काफी लंबा छक्का बिट्टू भाई दुवारा चटी बोल करेंगे मुकाबले के जीतने के लिए 8 रन चाहिए लाला सर्दना को एक ओबर में 8 रन की जओ दूसरी बॉल और डोट बोल कापी अच्छी बोल और दूसरी बोल कापी अच्छी गती से बोल थी लेकिन डोट बोल और तीसरी बोल करेंगे और कापी अच्छी बोल फिल्डर उसके पीछे मोजूद कापी लंबे फिल्डर रोक पाएंगे बोल को या नहीं और लेकिर बोल को रोक लिया, काफी अच्छी फिल्डिंग और डोट बोल, काफी अच्छी बोलिंग करते हुए विकास सर्मा, ओबर दा विकेट, तीन बोल पर अब आठ रन की जयोत, और बहतरीन सोट, रोबिन दुवारा, और बोल बन वांस टू बांस चार रन, पांच भी बोल करेंगे, बहतरीन गेंद वाजी, और एक बोल पर अब चार रन की जयोत, फिल्डर उसको पकल लेंगे, और एक बोल पर चार की जयोत, और बहतरीन सोट, बोल जा रही है बोंडरी की तरफ, चार रन, और रोबिन और लाला सर्दना मुकाबले को जीच चुके हैं, अपरे भाई नदीब, काभी तखड़े ले अधर बोल के खिलारी, और टूनामेंट में आए हैं, मुकाबले को देखते हुए, बले बाजी करेंगे, गोलू, फिरों मुरादनगर, डबल विकिट टूनामेंट का मुकाबला खेला जाता हुए, गोलू, मुरादनगर और और उठा दिया है, उसके नीचे रोबिन जाते हुए, क्या होगा, पहली बोल और आउट, और अब बले बाजी करेंगे, सागार तुहाई, पहली बोल और पहली बोल पर पटका हुआ छक्का, रोहित सर्माई स्टाइल में पहली बोल पहला छक्का, दूसरी बोल करेंगे रोबिन, और बहतरी इन सोट, उसके नीचे फिलडर लाला सर्दना, लेकिन नहीं रोख पाएंगे, एक ओर चार रन, चोथी बोल, और वाइड बोल, और सागर को विच्चीता ही कह देते हैं, कल अच्छा बोलिंग करी सागर ने, और काभी अच्छा स और बोल्ड, बहतरीन गैंदवाजी रोबिन दुवारा, और बोल्ड, अब मुकाबले को जीतने के लिए लाला सर्दना, और रोबिन को एक ओर में 17 रन की जरूरत, बोलिंग करेंगे, अब रोबिन, टूनामेंट का मुकाबला चलता हुआ, पैटिंग करते हैं रोबिन, औ सागर दुवाई, उभरते हुए बोलर, सिंगल विकेट, डबल विकेट खेलते हैं, और पहली बोल, 6 बोल पर 17 रन की जरूरत, पहली बोल काफी गती के साथ, डोट बोल, दूसरी बोल, बहतरीन सोट और बोल जारिये बोंडरी के भार, 4 रन, तो बोल, 4 रन, चार बोल पर 13 रन की जरूत, काफी बहतरीन गेंद सागर फ्रोम दुवाई दुवारा, और अब काफी बड़ा नाम, लाला सर्दना, पल्ले बाजी करेंगे, तीन बोलो पर 13 रन की जरूत, काफी बहतरीन गेंद सागर फ्रोम दुवाई दुवारा बोल को रोकेंगे, और डोट बोल, दो चार रन, पांच बोलेबंगो पर आठ रन हो चुके हैं एक बोल पर 9 रन कि जाए उन लाला सर्दना बने बाज़ी करते हैं, बोलिंग करते हुव सागर, भैतरिन गैंद और इस मुकाबले को जीँछ चुके हैं, शागर और गोल उपरो मुराद नगर मुकाबले को जीच चु यह नमन काफी बहतरीन गेंद नमन बल्ले बाजी करते हुए और चिंटु भाई बोल चिंटु भाई की काफी अच्छी बोल जाती हुई बोल नहीं रोक पाएंगे काफी लंबी डाई के साथ बहतरीन फिल्डिंग का प्रदेशन करते हुए लेकिन चार रन दो बोल चार रन चिंटु की तीसरी बोल उठा दिया है लेकिन यह भी डोट बोल तीन बोल हो चुके हैं चार रन और चोथी बोल काफी अच्छी गेंद चिंटु भाई की लेकिन आमन नमन कुछ नहीं कर पाएंगे और डोट बोल चार बोल चार रन और पांच भी बोल बहतरीन शोट बोल जार ये बोंडरी की तरप और चार रन पांच भोल पर आठ रन और छटी बोल करेंगे चिंटु बल्ले बाजी करते हुए नमन और नहीं जाएगी बोंडरी की तरप डोट बोल मुकाबले को जीतने के लिए चिंटु को एक ओबर में नो रन की जरूरत अक्कुभाई और तूनामेंट का मुकाबला चलता हुआ च्छ बोल पर नो रन की जरूरत पहली बोल भेतरिन गैद करलु भाई दुवारा डोट बोल करलु दुवाई बोलिंग करते हुए दूसरी बोल और बोल जा रह ये बैट में लगके चार रन दूसरी बोल काफी बोल खराब और चारण काफी किराउड है काफी मोटर साइकल है खड़ी हुए गिराउंड में मुकाबले को देखने के लिए काफी दर्सको की संक्या और तीसरी बोल करेंगे कलू बहतरीन गैंद वाजी और डोट बोर्ड चौति बोल करेंगे कलू परोम दुआई काफी एक्सपिरियंस बोल बहतरीन गैंद देखेंगे क्या होगा लगता है और बोल जारी है बोंडरी की तरफ और बहतरीन फिल्डिंग का मुझारा चीता ही कह देते सचिन को काफी तकड़ी फिल्डिंग दो बोल पर पांच रन की जरुद काफी तकड़ी फिल्डिंग कर दी फिल्डिंग से ही तो म बहत्रिन सोट बोल जा रही है बॉंडरी की तरफ और छेरन इस मुकाबले को जीत चुकें अक्कू और चिंटू भाई काभी तकड़ा पर्दसन रहा है और छेरन मार दिये मुकाबले को जीत लिया गोरब गाज़ेबाद और गोलू गाज़ेबाद बल्ले बाजी करते हू mają काजु हूं मोदेनगर और धीरच भाई इनकी तरफ बॉलिन करेंगे दूसरी बॉल गोरब पहले दोट के बाद काफी भेतरीं स्वूटả काजु भाई का और बोल जा रही है चार रही पूरी महाँ दूसरी पहला चो का और काफी अध़ी तकड़ी बले वाज़ाद काजु महात्रू उठा दिया है एक और डोट बोल दोट बोल तीन बोल चार रन और चोथी बोल करेंगे गोराद और बहतरीन गैंद बाजी लेकिन बहतरीन सौट बोल बॉंडरी के भार चार रन थर्ड में पर चार बोल आठ रन और पांचवी बोल और बोल्ड पांचवी बोल पर बोल्ड और बल्ले बाजी करेंग ये धीरज अंतिम बोल बची है आठ रन हो चुकें अब तक कोलू काफी फैमस खिलाडी है टेनिस बोल के और काफी नाम कमाते हुए गोलू गाजबाद और गोरब गाजबाद लगातार दो टूना मैट जीट चुकें और अंतिम बोल मैच की और भाई धीरज ने भी काफी तक लिए गोलू गाजबाद और गोरब गाजबाद को परले बाजी करेंगे गोलू फिरों गाजबाद और बोलिंग करेंगे धीराज एक ओवर में 13 रन की जरूरत तूनामेंट का मुकाबला चलता हुआ छे बोलो पर 13 रन की जाओद पहली बोल और सांदार केंच पकड़ दिये बिकिट कीपर ने बहुती सांदार केंच पहली बोल पर याउट गोलू फिरों गाजबाद पाँच बोलो पर 13 रन की जाओद पहले बाज़ी करेंगे गोल फिरों गाजबाद काफी अच्छी बोलिंग करते हुए धीराज और उठा दिया है उसके नीचे जाते हुए धीराज देखेंगे क्या होगा और कैंच फोड़ चुकी है काफी तकडी बोलिंग और रनिंग कैंच करते हुए धीराज काफी रोमान चक मुकाबला होता हुआ चार बोल पर 13 रन की जरूद है चार बोल पर 13 रन की जरूद और तीसरी बोल करेंगे धीराज बहतरीन सोट बोल जारीय बोंडरी की तरफ गोरब तलेडा बोल को रोक लेंगे और डोट बोल लगतार तीन बोल डोट और चोथी बोल करेंगे धीराज काफी अच्छी बोल और डोट बोल पाँची बोल करेंगे धीराज वाइड बोल और बोल जार ये पोंडरी की तरफ चार रन और मुकाबले को जीच चुके हैं चीक, काजू और धीरट काफी तगड़ा परदसन और दो बार के टूनामेंट विजीता लगातार मुकाबले को पहले ही हार गई काफी अच्छा परदसन रहा दो नोई खिलाडियों का गोरब और गोलुगा जीबाद इस मुकाबले को हार चुके हैं तूनामेंट का एक और मुकाबला सगुन बल्ले बाजी करते हुए और बोलिंग करेंगे हर्स गगोल का भी तकड़े मेरत में नाम है हर्स गगोल का और सगुन का और बोलिंग करेंगे भजजी बाई करेंगे बल्ले बाजी और सगुन रेंचो करेंगे बल्ले बाजी और रेंचो करेंगे बोलिंग बोलिंग करेंगे रेंचो एक समय ऐसा था कि मुराद नगर में इनसे बड़ा बोलर नहीं और पहली बोल रेंचो की बल्ले बाजी करते हुए सगुन और डोट बोल और दूसरी बोल करेंगे रेंचो बहतरीन गेंदबाजी सामने है गोरब फिरोम गाजेबाद बोल को रोकेंगे या नहीं और रोक लेंगे और डोट बोल तो लगा तार दो बोल डोट रेंचो तो काफी तकड़े गेंदबाज है दूसरी बोल करेंगे रेंचो बहत्रीन गेंद बाजी रेंचो दुआरा और केंच करेंगे या नहीं और चीताई कह देते रेंचो को भी बनेंड केंच बगड लिवाई रेंचो को तो चीताई कह देते काभी तगडे बोला रेंचो और अब बल्ले बाजी करेंगे हर्स गगोल और भज्जी भाई की आची का कोई ठिकाना नहीं है चीता ही कह देते हैं और अब बल्ले बाजी करेंगे हर्स गगोल चोथी बोल और बहतरीन सोट बोल जारे बोंडरी की तरफ और चार रन का भी तकड़ा सोट हर्स गगोल दुवारा चाचा जो की टूनमेंट का युजन पार के पास खड़ें हुए है जा चा और पांच भी भॉल करेंगे रैंचो बहतरीन धोख haar जी दौतल दुवारा बोल जारे बोंडरी की तरफ चार रन पांच भॉल आ bisogन से अंतिमबोल करेंगे रैंचों और अनतिमबोल मिद्याम गेंद वाजी दिश्वार बोल जारे ब चाहिए कोरं मेंुधाम का सबसे लंबा जट्का, चीतां ही कहे देते हैं बच्जी बाई और काई चीताई कह देते बज्जी भाई को पहली बोल पहला चक्का तुसरी बोल करेंगे हर्ष गजोल और एभी डी बीलेर्ज के चक्कर में बज्जी भाई ने डोट बोल दो बोलो पर तीन अन की जरुत चीतने के लिए मैच को तीसी बोल करेंगे और डोट बोल कापी अच्छी बॉलिंग करते हुए हर्ष गगोल कापी फैमस नाम मेरत के अंदर और चोथी बोल और वाई कमाली कर दिया बोल जा रही है बोंडरी की तरफ और चार रान इस मुकाबले को जीत चुके बज्जी बाई और रेंचो बाई काभी तकड़ा परदस बज्जी बाई के चीताई कह देते बज्जी बाई को और मुकाबले को जीत लिया काभी तकड़ी बल्ले बाजी करते हुए बज्जी बाई और बहुत ही मुकाबला अच्छा हुआ और बज्जी बाई ने एक तरफ आई कर दिया मुकाबला चीताई कह देते बज्जी बाई को सुवम बल्ले बाजी करेंगे और बोलिंग करेंगे अस्वनी टूनामेंट का एक और मुकाबला चलता हुआ पहली बोल करेंगे अस्वनी काफी तकड़े बल्ले बाज हैं डेविड वानर की तरहें सुवम करते हुए बल्ले बाजी अस्वनी करते हुए बोलिंग तूसरी बोल बहत्रीन गेंदबाजी करते हुए अस्वनी भी और बहत्रीन सोट डेविड बानर की तरह शुवम का चोका और तीसरी बोल करेंगे अस्वनी बहत्रीन गेंदबाजी बैरियेशन के साथ डोट बोल शिवाम और डेविड बानर और बहत्रीन सोट ओप दड़े बोल ही बहतरीन हैं सुवाम का मेरत और पाची भी भोल करेंगे ऐस्टवनी साथ्ट देविः वायर की तरह एक ओरचो का पाच बोल 12 रूए सुवाम मेसा और और शम कर Chief हो चाट्री बॉल करेंगे और भाई का बह स्वाम मेरत दुवारा अंब तक सब से तक़र शक्पा और 18 रन हो चुके हैं एक ओवर में और 19 रन चाहिए मैच को जीतने के लिए बहतरीन बल्लेबाजी करते हुए शिवाम बोलिंग करेंगे जाविज जानी काफी बड़ा नाम पहली बोल जाविज जानी की बोल जारिय बोंडरी की तरफ चार रान अस्वनी का पहली बोल पर पहला चोका काफी बड़ा नाम मेरट किर्खिट में जाविज जानी और काफी तकडी केंच पकडी गोरब रोम गाजेबाद ने कीपरिंग की जिम्मिवारी लेते हुए और आउठ हो चुके हैं और अगला बल्ले बाज बल्ले बाजी करेगा काफी गती के साथ जाविज जानी दुवारा बोल और भरत बल्ले बाजी करते हुए जाविज जानी बहतरीन गेंद बाजी जाविज जानी दुवारा काफी गती के साथ आज तका सबसे गती का गेंदबार जावेद जानी और डॉट बोल चार बोल पांच रम पांच भी बोल करेंगे जावेद जानी और भाई बोल्ड इस मुकाबले को जीच चुके हैं जावेद जानी और सुवम अर विया जावेद जानी को भी चीता ही कह देते हैं और रहीस मलिक जो की इस टीम के भाइन अंसर हैं भाई कापी अच्छा टूनामेंट करवाया था तूनामेंट और जाबेद जानी मेरट के काभी तगड़े इस्टार खिलाडी जाबेद जानी को भी चीता ही कह देते हैं और इस मुकाबले को एक तरफा जीत चुके हैं जाबेद जानी है और शुं मेरट और बल्ले बाजी करेंगे अब सहरून मलिक और बोलिंग करेंगे राहू खरा मुरादनगर काभी बड़ा नाम पहली बोल काभी तकड़ी गैंद राहू खरा की डोट बोल्ल्ली और राहू ख कि बहुत ही तerson बोल अजिए बड़ी बाजि करते हुए सारूंध मलीक मेल वेलते डिड़ centimeters और अगली बोल क्वेंगे लाउल एक उस पर दमी बाखे। और ये भी बैट में लगी बोल फिलडर उसके पीछे पोलाड बोल को डिपेंड रोक लेंगे चार बोल आठ और पांच बोल राहूल खरा और भाई एक ओर चोका बहुती तगडा चोका पांच बोल बारा रन और छटी बोल काभी अच्छी बोल राहूल खरा दुआरा एक सकील भाइब वालिंग करेंगे राउंड दा विकेट पहली बोल कापी अच्छी बोल उसके पीछे फिल्डर मोजूल लेकिन सकील डूठ बोल जाते हुए दूसरी बोल पोर्ट बोल और सकील भाई करेंगे बोलिंग और वाइड बोल चार बोल पर दो छक्की की जवुद और काफी अच्छी बोलिंग करते हुए बोल जारिये बॉंडरी की तरफ फिल्डर उसके पीछे मोजूद है लेकिन बोल को बॉंडरी लाइन पर जाके रोक लेगा और पहे हैं कावी तगड़ा चक्का पोलाड को भी चीता ही कह देते हैं चार बोल सात रन तो बोल पर छेरन की जरुद बहतरिन सोट पोलाड दुआरा बोल जारिये बोंडरी की तरफ एक बोल पर चार रन की जरुद है मुकाबले को जीतने के लिए पोलाड को और पोलाड ने तो पोलाड के ही नाम से मारा काभी लंबा चक्का और इस मुकाबले को जीत चुके पोलाड और राउल खरा फर्ट राउंड का मुकाबला था इस मुकाबले को जीत चुके राउल खरा और पोलाड काभी अच्छी बोलिंग करी